विनोद जी, ये जो पूरी पूरा जो भाषण था और ये एक चीज, ये तो आप कहिए कि भाई ठीक है कांग्रेस पार्टी अपनी भूमिका नहीं निभा रही है, लेकिन कांग्रेस पार्टी को टुकड़े टुकड़े गैंग का लीडर बता देना, ये तो बिल्कुल वो सड़क छाप भाषा है जिसका इस्तेमाल सड़क पर होता है। भारतीय जनता पार्टी के तमाम प्रवक्ता अपने टीवी पैनल में करते हैं, तमाम चीजें करते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री के मुंह से जब आप विपक्ष के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं तो आपको क्या लगता है प्रधानमंत्री क्यों ऐसी भाषा का इस्तेमाल? क्या कांग्रेस पार्टी वाकई में विभाजन की पॉलिटिक्स कर रही है? क्या कांग्रेस पार्टी वाकई में तमिलनाडु के लोगों को या दूसरे राज्य के लोगों को भड़का रही है केंद्र सरकार के खिलाफ?
देखिए आशुतोष जी, प्रधानमंत्री जी का भाषण मैंने भी सुना, आ, मुझे कोई उसमें निराशा भी नहीं हुई और कोई आश्चर्य भी नहीं हुआ। निराशा इसलिए नहीं हुई कि प्रधानमंत्री जी यही, मतलब उनका ये भाषण कोई पहली बार ऐसा नहीं है, वो इसी तरह का भाषण पहले भी देते रहे हैं, वो चाहे संसद में हो और चाहे चुनावी मंच पर हो या मंच पे। तो मुझे जिस तरह की अपेक्षा थी कि वो कटाक्ष करने वाला भाषण, कांग्रेस को निशाने पर लेने वाला भाषण, तमाम सारे नेहरू जी तक जाने वाला भाषण देंगे, तो वैसा ही भाषण उन्होंने दिया और ये एक तरह से चुनावी भाषण था। आज अभी श्रवण जी कह रहे थे बिजनौर नहीं जा पाए, तो आज बिजनौर वो नहीं गए, तो बिजनौर वाली कमी उन्होंने आज Parliament में जो भाषण दिया उससे पूरी की। और एक चीज मैं बताऊं आपको आशुतोष जी, मेरी आपसे उस समय भी बात हुई थी टेलीफोन पर, मैं हमको आपको श्रवण जी को, विजय जी या शरद जी, हम लोग बैठे हैं, हम इसका मीमांसा करते रहेंगे कि प्रधानमंत्री के भाषण में क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए।
जी।
लेकिन प्रधानमंत्री इस बात को जानते हैं कि उनके भाषण पर बहुत सारे लोग तालियां बजा रहे होंगे। बड़ा लोक लुभावन किस्म का भाषण उन्होंने दिया, जिसको पॉपुलिस्ट भाषण कहते हैं। बड़े उसमें वो सारे मुद्दे नहीं उठाए गए जिनकी जिनकी अपेक्षा हम लोग करते हैं कि उनको जवाब देना चाहिए था RAHUL GANDHI द्वारा उठाए गए मुद्दों का, या और विपक्ष के सांसदों ने जो मुद्दे उठाए थे उनका जवाब प्रधानमंत्री जी को देना चाहिए था। कुछ उन्होंने अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाई भी, ऐसा नहीं कि नहीं गिनाई, जैसे उन्होंने बहुत कोरोना काल में जो तमाम उपलब्धियां हासिल की सरकार ने, सुधार के तौर पर वो सब गिनाया उन्होंने, बताया। लेकिन फिर भी बहुत सारे मुद्दों पर वो बिल्कुल एकदम उन्होंने जवाब नहीं दिया। महंगाई पर उन्होंने नेहरू जी का को कोट किया कि साहब नेहरू जी कोरिया में कहते थे कि महंगाई कोई घटना होगी, युद्ध होगा तो महंगाई बढ़ेगी। यानी एक तरह से उन्होंने महंगाई को अंतर्राष्ट्रीय स्थितियों का, क्या महंगाई के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्थितियों को जिम्मेदार बता के अपना एक तरह से अपने आप को वो साबित कर दिया कि हमारी सरकार इसमें कुछ नहीं कर सकती, तो नेहरू जी कह गए हैं।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी आज पांच राज्यों, खासकर उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के चुनावी उसको जो है एड्रेस कर रहे थे, संबोधित कर रहे थे।
हम्म।
वो संसद से ज्यादा उनका उनकी चिंता जो थी वो वो जनता थी जो उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड और अन्य राज्यों में आने वाले समय तारीखों पर वोट डालेगी। इसीलिए उनके भाषण में पूरा जोर वही था। वो कांग्रेस पर निशाना इसलिए साध रहे थे कि उत्तर प्रदेश छोड़ करके चार राज्यों में कांग्रेस ही सबसे बड़ी दावेदार है, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर। देश में कांग्रेस अगर कभी भाजपा को कोई पार्टी राष्ट्रीय स्तर पर अपदस्थ कर सकती है तो कांग्रेस ही कर सकती है, वो जानते हैं। नैरेटिव बनाने के लिए चाहे कितना कहा जाए कांग्रेस मुक्त भारत हो गया या कांग्रेस कमजोर हो गई, कांग्रेस को तीस साल से नागालैंड में नहीं आई, बंगाल में नहीं आई, तमिलनाडु, ये सब कहने के लिए ठीक है, लेकिन ये प्रधानमंत्री अच्छी तरह जानते हैं कि कांग्रेस ही भारतीय जनता पार्टी उनकी सरकार को अपदस्थ कर सकती है जब भी वो स्थिति आए या वो, तो इसलिए कांग्रेस पर निशाना उन्होंने साधा।
हम्म।
RAHUL GANDHI ने इस बार जितना आक्रामक और जितना आ, वैसा भाषण दिया जो सरकार को असहज करने वाला था, वो स्पष्ट हो गया प्रधानमंत्री जी के भाषण से कि वाकई उससे सरकार कितना असहज हुई और स्वयं प्रधानमंत्री जी कितना असहज हुए। इसीलिए उन्होंने वो RAHUL GANDHI का जो कोट था कि ये यूनियन ऑफ स्टेट्स है, भारत नेशन नहीं है, उसको उन्होंने कोट किया कि नहीं राष्ट्र है, ये राष्ट्र का अपमान किया उन्होंने, उन्होंने उन्हें राष्ट्र की चिंता नहीं है, एक तरह से देश विरोधी काम किया। यानी कुल मिलाकर के उन्होंने राष्ट्रवाद का भी एक नैरेटिव बनाया। TUKDE TUKDE GANG की जो आप बात कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है, पहली बार नहीं है भाई। भारतीय जनता पार्टी का तो एक नैरेटिव है कि जो भी लिबरल पॉलिटिक्स करने वाले लोग हैं उनको TUKDE TUKDE GANG करके देश विरोधी बता दीजिए। और वो खा, खान मार्केट गैंग, TUKDE TUKDE GANG, लुटियंस गैंग, ये सारे जो जुमले हैं ये कहाँ से आए हैं, हम सबके सामने हैं।
ठीक है।
तो मुझे लगता है प्रधानमंत्री जी को आज यही भाषण देना था, क्योंकि वो उनकी चिंता पांच राज्यों के में होने वाले चुनाव हैं और उन्होंने एक तरह से चुनावी भाषण Parliament में दिया और राष्ट्रपति के भाषण पर जवाब देते हुए उन्होंने उसका एक तरह से चुनावी उसके लिए उपयोग किया।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।